हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका myjajba पर। जैसा कि आप स्क्रीन के सामने देख रहे होंगे, असम राइफल 2021 एडमिट कार्ड कैसे डाउनलोड करें इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं, क्योंकि अब एडमिट एडमिट कार्ड बहुत ही जल्द आपका आने वाला है। अभी तक अगर नहीं आया तो आपको मैं बता देता हूं आपको क्या-क्या करना होगा। तो इसी से रिलेटेड आज हम लोग वीडियो देखेंगे, तो शुरू से लेकर अंत तक इस वीडियो पर बने रहिएगा। अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिए, ताकि जैसे ही आपका जॉब से रिलेटेड कोई भी नोटिफिकेशन आए तो उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिलते रहे। इसलिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को दबाना है। साथ ही साथ मैं बता दूं, असम राइफल से रिलेटेड दो व्हाट्सएप ग्रुप चलाए जा रहे हैं, उस जिसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, वहां से जा कर के आप ज्वाइन कर सकते हैं, या टेलीग्राम के ग्रुप में भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका मैं तीनों ग्रुप का लिंक नीचे मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ से जा कर के आप ज्वाइन कर लीजिएगा, ताकि जैसा भी अपडेट आए तो वहाँ पर आपको तुरंत मिलती रहे। अभी फ़िलहाल मैं हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे कि एडमिट एडमिट कार्ड पर कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट लिखे रहेंगे जो कि आपको महत्वपूर्ण ध्यान से देखना है, ठीक है। और दूसरा कि आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट ले जाना है। अगर आप कोई भी डॉक्यूमेंट ऐसा, अगर आपके पास ये डॉक्यूमेंट अगर नहीं है तो आप मेडिकल में, सॉरी मेडिकल में बोल दिया, आप फिजिकल से बाहर हो सकते हैं, तो इसलिए आपको ये डॉक्यूमेंट भी ले जाना है। साथ ही साथ आप कैसे एडमिट कार्ड डाउनलोड करेंगे और आपको एडमिट कार्ड कहाँ मिलेगा, इसी वीडियो में हम लोग बात कर लेंगे, ठीक है। तो आप लोग इस वीडियो को ध्यान से देखें ताकि आप भर्ती प्रक्रिया से बाहर ना हो, इसलिए आपको ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाली है आपके लिए। चलिए तो शुरू करते हैं। थोड़ा सा थोड़ा सा मैं आपको दिखा दूं कि असम राइफल की जो आपकी एडमिट कार्ड आने वाली है वो आपको कैसा दिखाई देने वाला है। तो सबसे पहले जिस जिस तरह का मैं एडमिट कार्ड ये दिखा रहा हूँ आपको, ठीक उसी प्रकार का आपका एडमिट कार्ड रहेगा। असम राइफल के यहाँ पर मुहरें रहेंगी, यहाँ पर आपको लिखा रहेगा इस तरह, इस प्रकार का रजिस्ट्री पोस्ट यहाँ लिखा रहेगा आपको government of India ministry of home affairs. जैसा कि आप जानते हैं होम, होम अफेयर्स में असम राइफल आता है। साथ ही साथ आप यहाँ पर शिलोंग रखेगा और यहाँ पर डेट डाला रहेगा। मैं ये जो पर्सनल डाटा है उसको मैं छुपा दिया हूँ ताकि किसी का भी डाटा हो आपको पर्सनल डाटा नहीं मैं दिखा सकता हूँ, इसलिए इसको छुपा दिया हूँ। साथ ही साथ आपको यहाँ पर आपको जो यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर आपको रहेगा, यहाँ पर आपका आईडी नंबर रहेगा, कैटेगरी यहाँ पर आपका साफ साफ दिखाई देगा, क्लियर ही रहेगा कि किस चीज़ कैटेगरी से, जैसे इनका कैटेगरी जनरल जनरल दिखाई दे रहा है। साथ ही साथ कलर हवलदार आपका ट्रेड यहाँ पर लिखा रहेगा। उसके बाद आपका नेम रहेगा, आपके पता, आपके पिताजी का नाम रहेगा यानी फादर्स नेम रहेंगे। साथ ही साथ आपका एड्रेस रहेगा, संपूर्ण एड्रेस यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद आपका यहाँ से देख सकते हैं इस तरह का आपका एडमिट कार्ड आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। जैसे ही आप नीचे आएंगे तो हम लोग अभी बात कर रहे हैं कि महत्वपूर्ण जो पॉइंट है उसके बारे में कि आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट ले जाना है और क्या क्या इस पर लिखा हुआ है, ठीक है। इस तरह से लिखा रहेगा PT PhD skill test details medical examination for the Assam Rifle recruitment rally, ठीक ना। इस तरह प्रकार इस प्रकार का लिखा रहेगा। साथ ही साथ इस तरह देख सकते हैं यहाँ भी लिखा रहेगा, थोड़ा सा क्वालिटी आपको कम हो सकता है, ठीक ना।
उसके बाद आपको यहाँ पर आपका एडमिट कार्ड के बारे में लिखा हुआ है कि आपका क्या है एडमिट कार्ड, कैसे क्या करना है, ये सब सारे लिखे रहेंगे। साथ ही साथ आपको लिखा है यहाँ पर कि आपको कितने दिन लग सकते हैं, ठीक ना। एडमिट कार्ड ये जब आप वहाँ जाएंगे तो वो लोग अपना अपना लेते हैं कि पाँच से छः दिन लग सकता है, वो साफ साफ लिखते हैं। साथ ही साथ आप बता देता हूँ आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट रहने चाहिए। अगर ये आपके पास डॉक्यूमेंट फिजिकल टाइम नहीं रहेगा तो आपको क्लियरली मैं बता दूँ आपको भर्ती से बाहर किया जाएगा, ठीक ना। तो सबसे पहले देख लीजिए, उसके बाद मैं बताऊंगा कि आपको एडमिट कार्ड कहाँ मिलेगा, ठीक ना। पहला देखिए, पहला जो एडमिट, पहला आपको डॉक्यूमेंट जो ले जाना है educational certificate and marksheet. Educational certificate के मतलब क्या होता है मैं साफ साफ आपको बता देता हूँ कि एजुकेशनल सर्टिफिकेट का मतलब आपको सबसे पहले तो आपको दसवीं की सर्टिफिकेट रहनी चाहिए और मार्कशीट रहना चाहिए। ये सर्टिफिकेट आपको लेकर के जाना है, यानी जितने भी ओरिजिनल है वो सारे चीज़ लेकर के आपको जाने हैं। दूसरा यहाँ पर हम लोग बात करते हैं टाइपिंग सर्टिफिकेट, यानी अगर आप क्लर्क के लिए भरे हैं तो आपको टाइपिंग सर्टिफिकेट ले जाना है, या आप किसी डिप्लोमा से आपने डिप्लोमा किया है, जैसे सिविल से डिप्लोमा किए हैं जो कि road and board organise road and sorry जो एक रोड वाली पोस्ट थी ना, उसके लिए अगर आप डिप्लोमा किए हैं सिविल से तो आपको डिप्लोमा के सर्टिफिकेट ले जानी है। साथ ही साथ अगर आपने आईटीआई किया हुआ है किसी भी चीज़ से, ITI means electrician, fitter, welder, plumber, ये सारे जो भी आप, मतलब आप जिस जो पोस्ट के लिए फॉर्म अप्लाई किए हैं और उसके लिए जो क्वालिफिकेशन रखा गया था कि आपको आईटीआई पास रहना है चाहिए, तो आपको आईटीआई सर्टिफिकेट ले जानी है। साथ ही साथ आपको डोमिसाइल सर्टिफिकेट ले जाना है, ठीक है, डोमिसाइल ले जाना है। और डोमिसाइल सर्टिफिकेट का मतलब क्या होता है, पीआरसी जिसको हम लोग बोलते हैं, पीआरसी यानी परमानेंट रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट। जैसे हमारे यहाँ अगर मैं जिस जगह से मैं बिलोंग करता हूँ वहाँ पर रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट को डोमिसाइल सर्टिफिकेट बोला जाता है, यहाँ डोमिसाइल सर्टिफिकेट बोला जाता है। लेकिन आप असम जाइएगा, नॉर्थ ईस्ट जाइएगा तो उसको पीआरसी बोला जाता है, पीआरसी परमानेंट रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट। हमारे यहाँ भी पीआरसी ही उसको बोलते हैं, ठीक ना। हमारे यहाँ दो प्रकार के बनते हैं, यूपी और बिहार की बात करते हैं तो एक निवासिया बनता है और एक पीआरसी बनता है, दोनों बनता है। तो आपको पीआरसी ले जाना है, ठीक ना, ओके। अब देखिए चौथा पॉइंट का लिखा है कास्ट सर्टिफिकेट। आपको कास्ट सर्टिफिकेट ले जानी है, और यानी कास्ट सर्टिफिकेट अगर आप एससी कैटेगरी से हैं तो आपको एससी की कास्ट ले जानी है, एसटी कैटेगरी के हैं तो आपको एसटी ले जाना है, ओबीसी कैटेगरी के हैं ओबीसी के तो आपको ओबीसी ले जाना है। ओबीसी वालों के लिए थोड़ा सा मैं बता दूं, ओबीसी ले जाना है, साथ ही साथ ईडब्ल्यूएस, जिसका ईडब्ल्यूएस ले जो भरा है ईडब्ल्यूएस ले जाएगा। साथ ही साथ ओबीसी वन सेकेंड रुक जाइएगा। ओबीसी और ईडब्ल्यूएस, ईडब्ल्यूएस के लिए दो चीज़ मैं बता देता हूँ। ये दो सर्टिफिकेट हो सकता है आपके पास हो और वहाँ जाएँ तो उस सर्टिफिकेट की मान्यता ना हो तो आपको वहाँ से बाहर भी किया जा सकता है। ओबीसी का एक फॉर्मेट है, ठीक ना दोस्त, फॉर्मेट है, उसी फॉर्मेट पर आपको ले जाना है। फॉर्मेट कैसा है तो ये जो ओबीसी का फॉर्मेट है वो सेंट्रल गवर्नमेंट में से, सेंट्रल गवर्नमेंट का जो बनता है, यानी एसडीओ लेवल का जो बनता है, एसडीओ आपके आपके जिला जनपद में एसडीओ जो बैठते होंगे वहाँ से आपको ये ओबीसी बनवाना है, यानी सेंट्रल गवर्नमेंट वाला ओबीसी चाहिए। और ईडब्ल्यूएस की बात करते हैं तो आपको ईडब्ल्यूएस के भी सेंट्रल गवर्नमेंट की चाहिए। सेंट्रल गवर्नमेंट कहने का मतलब मेरा क्या है कि आपको एसडीओ लेवल का चाहिए, यानी जो सर्टिफिकेट इशू आए वो एसडीओ लेवल की होनी चाहिए, सीओ लेवल का वहाँ पर नहीं आपका वैलिड किया जाएगा। इसलिए आप लोग दोनों कैंडिडेट को, दोनों कैंडिडेट जो ओबीसी और ईडब्ल्यूएस से बिलोंग करते हैं उनको मैं बता दूं, यदि आप इसमें से किसी भी एक से फॉर्म भरे ओबीसी या ईडब्ल्यूएस ले तो आपको सेंट्रल गवर्नमेंट वाली ले जानी है, और ईडब्ल्यूएस भी सेंट्रल गवर्नमेंट, यानी उस पर आपको एसडीओ का सिग्नेचर और मोहर होना चाहिए, ठीक ना। चलिए ये थी महत्वपूर्ण पॉइंट। उसके बाद आगे देख लेते हैं latest character certificate issue by the police authority, यानी जिसको हम लोग कैरेक्टर बोलते हैं एसपी, सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस, जो जिला में एसपी जो होते हैं, जो आपके जिला मुख्यालय में जो एसपी बैठते हैं, उसके द्वारा निर्गत पुलिस सर्टिफिकेट ले जाना है, कैरेक्टर सर्टिफिकेट, ठीक ना, वही वो भी हाल ही का ले जाना है, यानी आपका सिक्स मंथ का रहना चाहिए, सिक्स मंथ ले, ले अधिक का नहीं होना चाहिए, जो कि आप लोग जानते ही हैं। सिक्स मंथ एक एक कैरेक्टर का सिक्स मंथ वैलिडिटी होता है, सिक्स मंथ का नहीं होना चाहिए फिजिकल टाइम तक, जब तक आपका फिजिकल हो रहा है उस दिन तक वो वैलिड रहना चाहिए। कौन सी, कौन सा, तो कैरेक्टर सर्टिफिकेट। आगे देख लीजिए आगे क्या होना चाहिए। अगर आप एक्स सर्विसमैन से हैं तो आपको अपना डिस्चार्ज सर्टिफिकेट ले जाना है, और बाकी आपको four copy of recent passport size photo ले जाना है, यानी चार, अरे सॉरी हाँ फोर, फोर ले जाना है, रिसेंट पासपोर्ट साइज का फोटो ले जाना है वहाँ पर। साथ ही साथ आपके पास एक वैलिड आईडी कार्ड होना चाहिए, जैसे आधार कार्ड, डीएल या वोटर आई कार्ड या स्टूडेंट आई कार्ड या स्कूल का आई कार्ड, किसी भी कोई होना चाहिए। तो ये चीज़ आपको ले करके जाना है भर्ती सेंटर पर। कुछ इस प्रकार की आपका रहेगा, यहाँ पर आपका एस ओ टू का सिग्नेचर रहेगा, ये देख सकते हैं। थोड़ा सा मैं इसको जूम करके आपको दिखा दूँ, इस तरह का कुछ सिग्नेचर रहेंगे और ये आपका एडमिट कार्ड इस प्रकार का रहेगा। रही बात अब कि सबसे बड़ी कि एडमिट कार्ड डाउनलोड कैसे करेंगे, तो डाउनलोड करने के लिए आपको सॉरी एडमिट कार्ड प्राप्त करने के लिए दो ऑप्शन होगा। असम राइफल पिछली भर्ती में तो क्या हुआ था कि उसी टाइम आपको एडमिट कार्ड दे दिया गया था, जारी कर दिया गया था, जिस दिन फॉर्म भरा जा रहा था उस दिन दे दिया जाता था। लेकिन इस बार कोविड नाइन्टीन के चल के कारण ही एडमिट कार्ड उस तरह जारी नहीं किया गया है, क्योंकि कितने लड़के फॉर्म अप्लाई करेंगे ये कोई ठीक नहीं, कोई एक ऐसा कुछ नहीं था, इसलिए ये उसी टाइम एडमिट कार्ड नहीं जारी किया गया। अब जो लड़कों को बुलाया जाएगा कोविड नाइन्टीन का पालन करते हुए बुलाया जाएगा, ताकि उतने ही कैंडिडेट को फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा जितना कि एक दिन में कंप्लीट हो और कोई ज़्यादा ये कोविड कोविड नाइन्टीन प्रोटोकॉल भी फॉलो हो जाए, इसलिए इस तरह का नहीं इस बार किया गया। आगे देखिए कैसे आपका एडमिट कार्ड मिलेगा। तो देखिए एडमिट कार्ड दो तरीके से आपको मिलेंगे, ठीक है ना। पहला एक वेबसाइट के माध्यम से जो कि लिंक प्रोवाइड किया जाएगा, उस लिंक पर जाकर के क्लिक करके आप वहाँ से एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। दूसरा आपको एडमिट कार्ड मिलेगा मेल के थ्रू, यानी जो आप ईमेल आईडी इसमें डाले होंगे, सॉरी, जो आप ईमेल जीमेल दिए होंगे उस मेल पर आपका एक मेल आएगा, ठीक ना। तो वहाँ से भी आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे कि मैं दिखा देता हूँ आपको क्या करना है, एक लिंक प्रोवाइड किया जाएगा, जैसे आप फॉर्म अप्लाई किया करते थे उसी प्रकार का लिंक अप्लाई किया जाएगा और यहाँ पर लिखा रहेगा रीप्रिंट। जैसे अब मैं थोड़ा सा यहाँ पर लिखा रहेगा क्या चीज़, रीप्रिंट लिखा रहेगा, ठीक ना। यहाँ पर रीप्रिंट जैसे ही इस पर क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने एक ऐसा इंटरफेस खुलेगा, देखिए इसका इंटरफेस खुलेगा और इस इंटरफेस खोलने खुलने के बाद आपको क्या करना है, इसमें आपको ईमेल आईडी अपना डालना है। आपको वही ईमेल आईडी डालना है जो उस टाइम आपने डाला था, फॉर्म भरते समय जो आपने ईमेल आईडी दिया है उसी ईमेल आईडी को यहाँ पर देना है। और साथ ही साथ आपको यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ लिखना है, किस फॉर्मेट में लिखना है ये भी आपको मैं दिखा देता हूँ थोड़ा सा। यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ इस फॉर्मेट में लिखना है, ठीक ना। जैसे मान लेता हूँ मैं आपका डेट ऑफ बर्थ है एक जनवरी दो हज़ार एक है, तो आपको इसी फॉर्मेट में लिखना है, यानी जीरो एक एक है तो जीरो एक जीरो एक दो हज़ार एक आपको इस तरह लिखना है। उसके बाद आपको क्या करना है कि ये जो कैप्चा यहाँ पर लिखा रहेगा कुछ अंक के, इसको आपको फिलअप कर देना है इसमें, ठीक ना, इसमें फिलअप कर देना है। और इसमें फिलअप करने के बाद आपको गेट डिटेल्स पर क्लिक करना है, ठीक ना। जैसे आप लिख सकते हैं print call letter rally for rally लिखा हुआ है, इसी तरह आपका लिखा हुआ आएगा। साथ ही साथ उसके बाद जैसे ही करिएगा तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस खुल जाएगा। जैसे मैं फिलअप करके इंटरफेस खुलेगा और यहाँ पर आपका लिखा रहेगा एक्सेप्टेड, उसके बाद लिखा रहेगा आपका आईडी नंबर, उसके बाद आपका नेम लिखा रहेगा और यहाँ पर डिटेल्स लिखा रहेगा कि application has be accepted and payment received, print call letter as well as application, यानी एप्लीकेशन के तरह ही आप अपना प्रिंट एडमिट कार्ड भी कर सकते हैं। उसके बाद आपको नीचे यहाँ पर रैली अलाउ रैली सेंटर दिया रहेगा, सिलचर है, कहाँ है आपका सेंटर, ये चीज़ दिए रहेंगे। साथ ही साथ आपको यहाँ पर दिया रहेगा क्या चीज़, शेड्यूल दिया रहेगा, यानी कितने तारीख को जाना है, जो कि मैंने छुपा रखा है, ठीक ना। इस तरह आप एडमिट कार्ड आप देख सकते हैं। रही बात कि एडमिट कार्ड डाउनलोड कैसे करेंगे, तो यहाँ पर आपको देखेंगे तो आपको यहाँ पर यहाँ पर दिखाई देगा प्रिंट एक्नॉलेजमेंट, उसके बाद यहाँ पर देगा प्रिंट एप्लीकेशन, उसके बाद यहाँ पर प्रिंट कॉल लेटर। तो आपको यहाँ पर आपको यहाँ पर प्रिंट कॉल लेटर पर क्लिक करना होगा और यहाँ से क्लिक करके आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं, जैसा कि मैंने आपको एडमिट कार्ड शुरू में ही दिखा दिया था, स्टार्टिंग में ही दिखा दिया था, ठीक ना। इस तरह कर सकते हैं। नहीं तो दूसरा आपको एक मेल आएगा इस प्रकार का, जैसे आप देख सकते हैं इस प्रकार का मेल आएगा। जैसे मेल आएगा आप मेल खुलेगा तो इस तरह रहेगा और यहाँ पर लिखा रहेगा कि ट्रेड टेस्ट या PET physical physical PET PST और rifle technical and tradesman recruitment rally 2021-22, ठीक है ना, इस तरह का लिखा रहेगा। रिक्रूटमेंट ब्रांच जो है उसका असम राइफल का वो भेजेगा। और यहाँ पर जो देख रहे हैं ये आपका लोगो लगा हुआ है, इस तरह लोगो लगा रहेगा, ठीक ना। इस तरह से आपका एडमिट कार्ड मिलेगा। दूसरी बात और तीसरी बात मैं बता दूं कि असम राइफल एक अपनी वेबसाइट पर लिंक जारी करेगा, ठीक ना, लिंक जारी करेगा, उसी लिंक के माध्यम से इस तरह आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। पहले दूसरा बात, आपको क्या किया जाएगा कि सेंटर वाइज लड़कों का एक पीडीएफ भी जारी किया जाएगा कि किसका कब है और किस तारीख को जाना है। तो सेंटर वाइज पीडीएफ आपको बहुत जल्द मिलने वाला है, एक या दो दिन के अंदर पीडीएफ मिल जाएगा, जिसका मैं आपको आपको मैं बता दूंगा। और नीचे जो दिया गया व्हाट्सअप ग्रुप, उस व्हाट्सअप ग्रुप में मैं भी डालूंगा, इसलिए आप व्हाट्सअप ग्रुप और टेलीग्राम ग्रुप दोनों ज्वाइन कीजिएगा और वहाँ पर ज्वाइन कर लीजिएगा तो आपको तुरंत मालूम चल जाएगा, ठीक है। उसके बाद मैं अब अगला वीडियो जो मैं लाने वाला हूँ फिजिकल आपका ये सेंटर के बारे में कि कौन सा सेंटर कैसा है, कहाँ पर दौड़ा जाएगा, क्या होगा, कैसा सेंटर है, कहाँ रहना है, कैसे क्या करना है, सब सारी चीज़ इसका वीडियो मैं अपलोड करूँगा। तब तक के लिए आप मेरे चैनल पर बने रहिए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और बेल आइकन नहीं दबाएं तो बेल आइकन भी दबा लीजिएगा। तब तक मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप मेरे चैनल पर बने रहें। फिर मिलेंगे किसी नए दूसरे वीडियो के साथ। Thank you for watching my video.